पाठ दो, वर्णमाला और मात्राएँ Alphabet and symbols of vowels चित्रों के नीचे लिखे शब्दों को पढ़िए। मगर, हिरण, मोर, बादल। मगर, हिरन, मोर और बादल शब्द कई ध्वनियों से मिलकर बने हैं। मगर, म जमा अ जमा ग जमा अ जमा र जमा अ। हिरन, ह जमा ई जमा र जमा अ जमा न जमा अ। मोर, म जमा ओ जमा र जमा अ। बादल, ब जमा आ जमा द जमा अ जमा ल जमा अ। जब हम बोलते हैं तो हमारे मुँह से कुछ ध्वनियाँ निकलती है। इन ध्वनियों को मिलाकर बोलने से हमारे शब्द बनते हैं। इन ध्वनियों को लिखने के लिए जिन निश्चित चिन्हों का प्रयोग किया जाता है, वे वर्ण या अक्षर कहलाते हैं। ध्वनियों को लिखने के लिए जिन चिन्हों का प्रयोग किया जाता है, वे वर्ण या अक्षर कहे जाते हैं। लिपि। वर्णों या अक्षरों के लिखने का ढंग लिपि कहलाता है। हिंदी भाषा की लिपि देवनागरी है। वर्णमाला। वर्णों के निश्चित क्रम को वर्णमाला कहते हैं। हिंदी भाषा के वर्ण दो प्रकार के हैं, स्वर और व्यंजन। स्वर। हिंदी में स्वरों की संख्या ग्यारह है। इनका उच्चारण करते समय किसी दूसरे वर्ण की सहायता नहीं लेनी पड़ती। स्वर इस प्रकार है। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, आई, ओ, औ। अनुनासिक, विसर्ग, आगत स्वर। व्यंजन। इनका उच्चारण करते समय स्वरों की सहायता लेनी पड़ती है। व्यंजन इस प्रकार है। क, ख, ग, घ, अंग। च, छ, ज, झ, ञ। ट, ठ, ड, ढ, ण, अ त, थ, द, ध, न। प, फ, ब, भ, म। य, र, ल, व। श श, स, ह। श, त्र, ज्ञ, श्र। श, त्र, ज्ञ, श्र संयुक्त व्यंजन जॉइंट कॉन्सोनेंट्स हैं। ये दो दो व्यंजनों को जोड़कर बने हैं। श, क जमा श जमा अ, कक्षा, शिक्षा, क्षत्रिय, क्षमा। त्र, त जमा र जमा अ, पुत्र, मित्र, यात्रा, पत्र। ज्ञ, ज जमा य जमा अ, ज्ञान, यज्ञ, संज्ञा, आज्ञा। श्र, श जमा र जमा अ, श्रीमान, श्रम, आश्रम, श्रुति।
ड़ और अड़ ये वर्ण हमेशा शब्द के बीच में या अंत में आते हैं। इनके अतिरिक्त कुछ और ध्वनियाँ हैं, अनुस्वार, अनुनासिक और विसर्ग। अनुस्वार वाले कुछ शब्द हैं अंगूर, कंघा, गंगा, पंखा, चंदा, झंडा, बंदर, खंबा, कंठ, डंडा, गंदा, लंबा, वंश, कंस, सुंदर, संबंध आदि। अंगूर, कंघा, पंखा। अनुनासिक ध्वनि वाले कुछ शब्द हैं मुँह, आँख, चाँद, पूंछ, सांप, हंस, कांच, मांग, कांटा, कुआँ, मूछ, चांदी, यहाँ, वहाँ, कहाँ आदि। चाँद, सांप, आँख। विसर्ग का प्रयोग कुछ शब्दों में इस प्रकार होता है। अतः, प्रातः, प्रायः, स्वतः आदि। हम अन्य व्यंजनों को जोड़कर भी संयुक्त व्यंजन या संयुक्ताक्षर बना सकते हैं, जैसे सत बराबर अ जमा स जमा त जमा अ बराबर अस्त, म जमा अ जमा स जमा त जमा अ बराबर मस्त, चच बराबर अ जमा च जमा छ जमा आ बराबर अच्छा, ग जमा उ जमा च जमा छ जमा आ बराबर गुच्छा। जब एक ही व्यंजन दो बार आए तो उसे द्वित्व व्यंजन कहते हैं, जैसे तत् बराबर प जमा अ जमा त जमा त जमा आ बराबर पत्ता, ग जमा अ जमा त जमा त जमा आ बराबर गत्ता, कक बराबर म जमा अ जमा क जमा क जमा आ बराबर मक्का, प जमा अ जमा क जमा क जमा आ बराबर पक्का। मात्राएँ। चित्रों को देखिए, उनके नीचे लिखे शब्द पढ़कर शब्दों के वर्णों को अलग-अलग कीजिए। आम, राजा, इमली, तितली। आम बराबर आ जमा म जमा अ, राजा बराबर र जमा आ जमा ज जमा आ, इमली बराबर ई जमा म जमा अ जमा ल जमा ई, तितली बराबर त जमा ई जमा त जमा अ जमा ल जमा ई।
आपने देखा कि स्वर के दो रूप हैं। एक, जब स्वर का प्रयोग अलग से होता है, जैसे आम, अनार, एक, इमली, उल्लू आदि में। दो, जब स्वर का प्रयोग व्यंजनों के साथ मिलाकर होता है, जैसे राजा, तितली आदि में। इन शब्दों में हमने आ के लिए आ की मात्रा, ई के लिए ई की मात्रा चिन्हों का प्रयोग किया है। इन चिन्हों को मात्राएँ कहते हैं। व्यंजन के साथ स्वर को मिलाने के लिए जो चिन्ह जोड़ा जाता है, उसे मात्रा कहते हैं। सभी स्वरों की मात्राएँ होती हैं। अ की कोई मात्रा नहीं होती। हिंदी के सभी व्यंजनों में अ स्वर मिला हुआ है। अ के बिना हिंदी के वर्णों को नहीं बोला जा सकता। जब हम क, ख, ग आदि बोलते हैं तो इसका अर्थ है क जमा अ, ख जमा अ और ग जमा अ। अरहित व्यंजन लिखने के लिए उसके नीचे हलंत या हल चिन्ह लगा। स्वरों की मात्राएँ इस प्रकार है। स्वर, मात्रा मात्रा के साथ वर्ण, उदाहरण, अ अ की मात्रा, क, कमल, कलश, कल, आ आ की मात्रा, का, काम, कान, काला, ई, छोटी की मात्रा, की, किसान, किताब, किला, ई, बड़ी की मात्रा, की, कील, कीड़ा, कीमत, उ, छोटी ऊ की मात्रा, कु, कुली, कुल, कुम्हार, ऊ, बड़ी ऊ की मात्रा, कू, कूड़ा, कूटना, कूदना, री री की मात्रा, क्री, कृषि, कृपा, कृषक, ए ए की मात्रा, के, केला, केसर, केवड़ा, आई आई की मात्रा, कई, कैसा, कैलाश, कैदी, ओ ओ की मात्रा, को, कोयल, चोट, कोना, औ औ की मात्रा, कौ, कौवा, कौन, कौरव, आ आ की मात्रा, का, कापी, काफी, कॉलेज। र के साथ उ और ऊ की मात्रा नीचे न लगाकर बीच में लगाते हैं, जैसे र जमा उ बराबर रुई, रुपया, रुचि, गुरु। र जमा उ बराबर रूप, रुमाल, ज़रूर, अमरूद। हमने सीखा।
ध्वनियों के लिखित चिन्हों को वर्ण कहते हैं। वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई है। स्वर और व्यंजन के क्रमबद्ध समूह को वर्णमाला कहते हैं। वर्ण दो प्रकार के होते हैं, स्वर और व्यंजन। स्वर बिना किसी अन्य वर्ण की सहायता के बोले जाते हैं। व्यंजन वर्णों की सहायता से बोले जाते हैं। संयुक्त व्यंजन दो व्यंजनों के मेल से बनते हैं। स्वरों के चिन्हों को मात्रा कहते हैं।